हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय मीठे बोल। आज का पाठ प्रवेश है, कोयल सभी को भली लगती है क्योंकि वह मीठा गाती है। हम सभी को भी कोयल की भांति मीठा व मृदुल बोलना चाहिए। मीठी वाणी बोलने के क्या-क्या लाभ हैं लिखिए। तो बच्चों, हमें भी कोयल की तरह ही मीठा बोलना चाहिए और मीठा बोलने से क्या-क्या फायदे हैं दिए गए खाली स्थान पर जरूर लिखिएगा। आइए शुरू करते हैं कविता मीठे बोल। तुम बोलो मीठे बोल नहीं कुछ जाता है, जो सुनता है आनंद बहुत ही पाता है। जब वाणी में मिठास घुल जाती है, कैसी भी हो गांठ तुरंत खुल जाती है। मीठी वाणी की तुला अनोखी है, इस पर भारी से भारी मुश्किल भी तुल जाती है। तो बच्चों, इस कविता में यह बताया जा रहा है कि जब हम अपने मुंह से, अपने मुख से मीठे बोल बोलते हैं तो बहुत ही आनंद आता है, सुनने वाले को भी और बोलने वाले को भी। जब वाणी यानी मधुर आवाज़, मिठास सामने वाले के कानों में सुनाई देती है तो उसे इतना अच्छा लगता है बहुत ही, क्योंकि मीठा बोलने से ही हमारे व्यवहार का पता चलता है। आगे है, मीठा बोलोगे तो मीठे बोल सुनोगे। वाणी का वाणी से ऐसा ही नाता है, तुम बोलो मीठे बोल नहीं कुछ जाता है। तुम छुओ किसी को सच्चे अपनेपन से, तो उतर नहीं पाओगे उसके मन से। तो बच्चों, कविता में आगे कहा गया है कि तुम अगर मीठा बोलोगे तभी तुम सामने वाले से मीठा सुनोगे। और जब हम मीठा बोलते हैं तो हमारा कुछ नहीं जाता, लेकिन हमें अच्छा बहुत लगता है। इसीलिए मीठा हमेशा अपने मन से हमें बोलना चाहिए। मन भावन मीठे बोल सुहावन होते हैं, वे मूल्यवान हैं अधिक किसी भी धन से। यानी कि जब हम मीठे बोल यानी अच्छे बोल बोलते हैं तो हम बहुत ही मूल्यवान हो जाते हैं। वह इंसान बहुत धनी कहलाता है जिसकी वाणी में मधुरता है। आगे है, वाणी का मरहम तनिक लगाकर तो देखो, यह दोनों को ही शीतलता पहुंचाता है। तुम बोलो मीठे बोल नहीं कुछ जाता है।
मीठा बोलोगे तो मीठे बोल सुनोगे, मीठे सपने तुम अपने लिए बुनोगे। सबसे अच्छी होती मिठास वाणी की, अपने अनुभव से यह बात गुनोगे। जीवन की कटुता ना पास कभी फटकती, मीठी बोली का पथ जो भी अपनाता है। तुम बोलो मीठे बोल, नहीं कुछ जाता है। तो बच्चों, कविता में यही कहा गया है कि मरहम लगाना, यानी कि अगर किसी को चोट लगी है तो अगर हम उसको बहुत ही मधुरता मीठे बोल से भी बोलते हैं तो भी उसकी लगी चोट के लिए वह मरहम की तरह है। आगे कहते हैं कि मीठा बोलने से कुछ नहीं जाता, हमें दुनिया में मिठास घोलते रहना चाहिए। जिस प्रकार एक कोयल काली होकर भी मीठा बोलती है, क्योंकि उसकी वाणी मधुर है तो उसको सुनने में भी सबको अच्छा लगता है। हालाँकि कौवा भी काला है, लेकिन उसकी कांव कांव से कोई खुश नहीं। तो मीठा बोलने वालों की प्रशंसा हमेशा होती है। इसलिए बच्चों, हमें हमेशा ऐसा पथ यानी ऐसा रास्ता अपनाना है जहाँ पर बोलियाँ मीठी हों, यानी लोग ऐसे हों जो अच्छा बोलते हों। तो हमने सीखा, हमेशा मीठा बोलने का प्रयास करें, कठिन परिस्थितियों में भी वाणी पर संयम रखें। अतः हमें हमेशा मीठा बोलना चाहिए, अच्छा बोलना चाहिए। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।